डिज्नी वाली jungle book में जंगल बहुत सुंदर सुंदर टाइप था, लेकिन नेटफ्लिक्स वाली Mowgli में जंगल वैसा ही खतरनाक है जैसा असल में होता है। नेटफ्लिक्स का Mowgli चड्डी पहन के खिला हुआ फूल नहीं है, बल्कि एक कांटा है जिसे जंगल की एनिमल जनता निकाल के बाहर फेंक देना चाहती है। अब तक Mowgli के जंगल की स्टोरी टेलिंग में बचपन वाला एक मीठा मीठा सा एलिमेंट होता था, लेकिन इस Mowgli को जंगल में इंसान होने का कोई डिस्काउंट नहीं मिलता। उसे उतना ही रफ ट्रीट किया जाता है जितना कि किसी और जानवर को। किपलिंग की ओरिजिनल स्टोरी के हिसाब से नेटफ्लिक्स का Mowgli डिज्नी के Mowgli से ज्यादा एक्यूरेट है, बट ये Mowgli की ओरिजिनलिटी नहीं है जो इसे स्पेशल बनाती है। असली मुद्दा है story telling.
We're afraid of what man might do to us. The pack needs you, Mowgli.
Mowgli की कहानी वही है जो हमने हमेशा से देखी है। जंगल में इंसानों का एक बच्चा है जिसे भेड़ियों का झुंड पाल कर बड़ा करता है, लेकिन इंसान का बच्चा होने के नाते बहुत से जानवर उसे जंगल से बाहर खदेड़ देना चाहते हैं और शेर खान तो मतलब मार ही डालना चाहता है।
My, my, how you've grown.
ये स्टोरी लाइन हम सबको पता है, लेकिन Mowgli का ट्रीटमेंट इसे यूनिक बनाता है। जहां डिज्नी की jungle book में स्टोरी का नैरेटर बघीरा था, वहीं Mowgli में नैरेटर है अजगर लेडी का।
Man cub, the whole jungle has been watching you.
Disney वाली स्टोरीज में Mowgli का इंसान होना सिर्फ एक फैक्टर है, लेकिन Mowgli में उसका इंसान होना नेचर और ह्यूमंस के बीच का बैलेंस पॉइंट है। यही बात नेटफ्लिक्स की Mowgli को स्पेशल बनाती है और यही बात बहुत लोगों को खराब भी लग सकती है। एक्चुअली Mowgli को लेकर हम सबके दिमाग में एक सेट स्टोरी पैटर्न है और दिल में एक नॉस्टैल्जिया, लेकिन एक सेट फ्रेम के टूटने से किसी किसी को ये फिल्म खराब भी लग सकती है। Mowgli के स्पेशल इफेक्ट्स लाइव एक्शन हैं, यानी ये सिर्फ पूरी तरह एनिमेटेड नहीं है, इसे परफॉर्मेंस कैप्चर टेक्निक से बनाया गया है, यानी आपको एनिमल्स के फेस पर इंसानों जैसे एक्सप्रेशंस भी नजर आएंगे।
Why am I different?
You are special, little brother.
लेकिन अगर आप इसे मेरी तरह हिंदी डबिंग में देखेंगे तो एक्सप्रेशन के साथ कहीं कहीं पर डबिंग का टोन मैच नहीं खाता। हाँ, इंग्लिश वाले ओरिजिनल वर्जन में देखने पर यह फिल्म शानदार लगती है। Mowgli का बैकग्राउंड म्यूजिक स्टोरी के इंटेंस ट्रीटमेंट को बहुत अच्छे से कॉम्प्लीमेंट करता है। Mowgli legend of the jungle के डायरेक्टर andy serkis को परफॉर्मेंस कैप्चर का जीनियस माना जाता है। उन्होंने प्लेनेट ऑफ the apes में सीजर का जबरदस्त कैरेक्टर भी प्ले किया है। उन्होंने Mowgli को सिर्फ डायरेक्ट ही नहीं किया बल्कि बलू का कैरेक्टर भी प्ले किया है। परफॉर्मेंस कैप्चर में उनकी ये एक्सपर्टीज आपको Mowgli में साफ नजर आएगी।
On my way! I shouldn't let them pick on you like that. Wolves are supposed to be with other wolves.
He's not a wolf.
कुल मिलाकर Mowgli legend of the jungle Mowgli की कहानी पर एक बिल्कुल नया टेक है जैसा पहले कभी भी नहीं दिखाया गया। अगर आप हमेशा से जानी पहचानी इस कहानी को एक बिल्कुल अलग तरीके से देख सकते हैं तो ये फिल्म बहुत पसंद आएगी। अगर आप उस बचपन वाली स्टोरी से अलग नहीं देख सकते तो सॉरी, ये फिल्म आपके लिए नहीं है। मेरी तरफ से Mowgli legend of the jungle को 3.5 स्टार।